तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है। What are the methods used by plant to get rid of excretory product. तो यहाँ पे हम जैसे कि बात कर लेते हैं ह्यूमन की, तो ह्यूमन का जो यहाँ पे excretory होता है वो यहाँ पे क्या होता है, किडनी होता है। किडनी से हमारे यहाँ पे क्या होता है, यूरिया जो टॉक्सिक सब्सटेंस है वो वहाँ पे सेपरेट होकर यूरिन बन जाता है और वहाँ पे यूरिनरी ब्लेडर में इकट्ठा होते हैं और फिर हम उसको रिलीज़ कर देते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जब हम यहाँ पे ऑक्सीजन लेते हैं वो यहाँ पे क्या होता है, बॉडी सेल्स उसको यूज़ कर लेते हैं और वो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस में चेंज होता है, फिर रिलीज़ हो जाता है। सेम यहाँ पे जो प्लांट होता है वो अपने excretory product को कैसे रिलीज़ करते हैं उसके यहाँ पे हमें मेथड बताने हैं। तो सबसे पहला मेथड यहाँ पे देख लेते हैं। The plants produce carbon dioxide as a waste product during respiration and oxygen as a waste product during photosynthesis. तो आपको पता है जब यहाँ पे प्लांट फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करते हैं तो वहाँ पे ऑक्सीजन गैस को रिलीज़ करते हैं, मतलब वो वहाँ पे सी ओ टू लेते हैं और ऑक्सीजन गैस को रिलीज़ करते हैं। उस समय ऑक्सीजन गैस उनका वेस्ट प्रोडक्ट होता है। नॉर्मल टाइम जब वहाँ पे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं होती है तो उस समय उनका कार्बन डाइऑक्साइड वेस्ट प्रोडक्ट होता है, क्योंकि उस समय वो ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को रिलीज करते हैं। The plants get rid of gaseous waste product through stomata in their leaves and lenticels in stems. तो यहाँ पे जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो कहाँ पे रिलीज होता है, प्लांट के लीव्स से रिलीज होता है। प्लांट के लीव्स में यहाँ पे क्या होते हैं, स्टोमेटा होते हैं, जहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है। मतलब वहाँ पे सी ओ टू और ऑक्सीजन का जो यहाँ पे एक्सचेंज है वो वहाँ पे कहाँ पर होता है, प्लांट के लीव्स में, जिसको स्टोमेटा बोलते हैं। और यहाँ पे स्टेम्स में भी कुछ लेंटिकल्स होते हैं जहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस होती है। और यहाँ पे स्टोमेटा में भी ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस होता है, वो आपको यहाँ पे पहले ही मैं बता चुका हूँ। ट्रांसपिरेशन का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जो लीव्स में यहाँ पे क्या होते हैं, पानी होते हैं, वो इवापोरेट होते हैं और वो पानी आता कहाँ से, वो यहाँ पे प्लांट के रूट्स में से आता है, मतलब ज़मीन में से वो पानी लेते हैं, लीव्स पे पहुँचाते हैं और वहाँ पे ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस होता है। वो भी कहाँ पर होता है, स्टोमेटा में होता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं सेकेंड पॉइंट की। The plants store some of the solid and liquid wasted in their body parts such as leaves, bark and fruits. तो प्लांट यहाँ पे कैसे स्टोर करके रखते हैं, कुछ सॉलिड में और कुछ लिक्विड में। और सॉलिड लिक्विड जो वेस्ट होता है वो कौन से बॉडी पार्ट्स में स्टोर करके रखते हैं, लीव्स में, बार्क में एंड फ्रूट्स में। लीव्स में यहाँ पे आपको पता है जो यहाँ पे फूल पत्ती हो गई, बार्क मतलब जो उनका बीज का हो गया, और जो फ्रूट्स होते हैं आपको फल के बारे में तो पता ही होगा, तो वो यहाँ पे किस में स्टोर कर रखते हैं, इन तीनों में स्टोर करके रखते हैं। The plants get rid of store solid and liquid wastage by shedding of leaves. आपको पता है कि पतझड़ का मौसम होता है तो उस समय वो यहाँ पे क्या करते हैं, शेडिंग ऑफ लीव्स, मतलब वो वहाँ पे क्या करते हैं, अपने पत्ते गिराना स्टार्ट कर देते हैं। जो बार्क है आपने देखा होगा, जो यहाँ पे जो यहाँ पे ट्री होता है और इनका जो बार्क होता है, इनका यहाँ पे क्या होता है, वो पील होने लगता है, मतलब वो निकलने लगता है। तो उस तरह से वो यहाँ पे वेस्ट मटेरियल अपना रिलीज़ करते हैं। और आपने देखा हो जो फ्रूट्स होते हैं वो अपने आप यहाँ पे नीचे गिर जाते हैं, तो यहाँ पे भी वो उस तरीके से अपना वेस्ट रिलीज़ करते हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके लास्ट पॉइंट की। The plants get rid of their waste by secreting them in the form of gums and resins. आपने देखा होगा कुछ प्लांट में यहाँ पे कुछ स्टिकी मटेरियल होता है, जैसे कि यहाँ पे ये हमारा ट्री है और ट्री के साइड में आपने देखा होगा कुछ गम लाइप का होता है, गम्स एंड रेसिन्स होते हैं, वो क्या होता है, काफ़ी स्टिकी लिक्विड होता है। जैसे कि यहाँ पे आपने देखा होगा जो फेविकोल होगा उस टाइप का कुछ होता है, तो उसी को यहाँ पे क्या बोलते हैं, स्टिकी पार्ट बोलते हैं या स्टिकी लिक्विड बोलते हैं। उस तरीके से वो अपना यहाँ पे क्या करते हैं, वेस्ट रिलीज करते हैं। The plants also secrete some waste substance into the soil around them, और कुछ वेस्ट मटेरियल वो अपने यहाँ पे सॉइल के आसपास रिलीज करते हैं। जैसे कि यहाँ पे ट्री और यहाँ पे सॉइल है, तो कुछ वेस्ट मटेरियल वो अपने आसपास के सॉइल में यहाँ पे क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। तो होप आपको यहाँ पे तीनों पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।